नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel पर। दोस्तों, हम सब log jante hain ki prithwi lok par janm lene wala koi bhi prani amar nahin hota, use ek na ek din marna hi hota hai. Lekin kya aap janate hain ki marne ke baad aatma ke sath kya hota hai? Ye sawaal aksar aapke man mein aata hoga. Aaj hum is vishay par vichar karenge aur use samajhne ki koshish karenge ki marne ke baad aatma ke sath kya hota hai. Sabse pehle jaante hain ki aatma kya hai. Bahut se achaaryon ka kehna hai, Ved Puran aur Gita ke mutabik aatma ajar amar hai. Aatma ek sharir dharan karti hai aur janm aur mrityu ka samay vyateet hone par use chhodkar chali jaati hai. Phir vah kisi aur sharir ko dharan karti hai. Kisi aatma ke jeevan ka yah chakra tab tak chalta rehta hai jab tak ki use moksha nahin mil jata. Hum sabhi ko pata hai ki sharir ke marne ke baad bhi aatma zinda rehti hai. Ab sawaal yah hai ki sharir ke saath yadi aatma nahin marti to phir vah kahan jaati hai? Mrityu ke baad mritak ki aatma Yamlok pahunchti hai, lekin is yatra mein jeevatma ko सैंतालीस दिन का समय लगता है और इन दिनों में आत्मा के साथ क्या होता है इसके बारे में garun puran में बताया गया है, जो कुछ इस प्रकार है। मरने के बाद मृतक व्यक्ति को लगता है कि उसका शरीर कितना हल्का हो गया है। हालांकि जिसकी मौत होती है उसे यह समझने में काफी समय लग जाता है कि वह मर चुका है। वह काफी समय अपने शरीर के आसपास ही मंडराता रहता है। अपने छोड़े गए शरीर के आसपास एकत्र लोगों से वह कुछ कहना चाहता है, लेकिन उसकी आवाज किसी को सुनाई नहीं देती। वह परेशान हो जाता है। वह चलता फिरता है, अपने हाथ पैर हिलाता है। वह मानता नहीं कि वह मर चुका है। उसका यह भ्रम तब मिटता है जब वह फिर से अपने शरीर में घुसने का प्रयास करता है, लेकिन उसमें सफल नहीं हो पाता। मृत्यु के बाद आत्मा किन जगहों से गुजरती है? garun puran के अनुसार मृत्यु के पश्चात जीवात्मा को भिन्न भिन्न जगहों से गुजरना पड़ता है और उसके पाप पुण्य के हिसाब के बाद आगे के सफर में भेजा जाता है। garun puran में बताया गया है कि मृत्यु से पहले व्यक्ति की आवाज चली जाती है और फिर शरीर की सभी इंद्रियां बंद पड़ जाती हैं और अंतिम समय में परमात्मा द्वारा दिव्य दृष्टि प्राप्त होती है, जिसके बाद व्यक्ति जीवन का त्याग कर देता है। मृत्यु होने के बाद दो यमदूत आते हैं और आत्मा को ले जाते हैं। जीवात्मा के साथ वैसा ही बर्ताव किया जाता है जैसा उसने अपने जीवन काल में दूसरों के साथ किया होता है। और जब आत्मा को मोक्ष प्राप्त हो जाता है तो वह दूसरे जीव में स्थान ग्रहण कर लेता है। इस विषय पर आपका क्या राय है, हमें कमेंट में जरूर बताएं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।